मनी प्लांट के पौधे में नई ग्रोथ शुरू हो गई है। फरवरी मे मनी प्लांट की आप कटिंग्स भी लगा सकते हैं, लेकिन कई बार हम कटिंग लगा लेते हैं, पौधा उस तरीके से ग्रो नहीं होता जैसा हम चाहते हैं, या फिर पत्तियों का साइज़ काफ़ी छोटा होता है। आज के वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ एक ऐसे घरेलू उपचार के बारे में, एक घरेलू खाद के बारे में जो बिल्कुल फ्री है और मैं यकीन से कहती हूँ कि यदि उस खाद को आप अपने मनी प्लांट पर देते रहेंगे तो मनी प्लांट का पौधा ग्रो तो दुगनी तरीके से करेगा ही, साथ ही साथ पत्तियाँ चमकदार होंगी, पत्तियों में कभी फंगस की समस्या आपको नहीं देखनी पड़ेगी। कई बार हम मैंने देखा है कि मनी प्लांट में हम सारे फर्टिलाइज़र डालते जाते हैं और मनी प्लांट ग्रो नहीं करता। पहली बात यह है कि कभी-कभी ओवर फर्टिलाइजेशन की वजह से ही मनी प्लांट ख़राब हो जाता है। मनी प्लांट को कभी भी बहुत ज़्यादा फर्टिलाइज़र नहीं देना चाहिए। सर्दियों में हमारे मनी प्लांट का पौधा डोरमेंसी में होता है, ग्रोथ ना के बराबर होती है। ऐसे में भी मैंने आपको बताया था किस तरीके से केयर करना है। वीडियो को काफ़ी पसंद भी किया गया था मेरे सुझाव को, उसके लिए धन्यवाद। तो ये एक मनी प्लांट की वैरायटी है। देखिए ये छत पे बाहर धूप में रखा हुआ था। जितने भी इंडोर प्लांट को आपने सर्दियों में बाहर रखा था, अब आप उसे अंदर फिल्टर्ड सनलाइट में जहाँ जिस जगह पे आप रखते हैं इंडोर, वहाँ रख दीजिए। मनी प्लांट कम्प्लीटली आउटडोर नहीं है, यानी कि यदि ये ज़मीन में लगा हुआ है फिर ये बाहर अच्छे से सर्वाइव करता है, लेकिन यदि आपने गमले में लगाया है तो कड़कड़ाती धूप से, बहुत चिलचिलाती धूप से इसे बचाना होता है, वरना इस तरीके से इसकी पत्तियां मुड़ी मुड़ी और जली हुई होने लगती हैं। अभी फरवरी में धूप थोड़ी तेज़ हो गई है तो मनी प्लांट को आप थोड़े से शेडेड में यदि रख देंगे तो पत्तियां इस तरीके से जलेंगी नहीं। अब वो समय भी आ गया है कि हम अपने मनी प्लांट को घरेलू खाद दें। मनी प्लांट की ट्रिमिंग भी कर सकते हैं, एक शेप दे सकते हैं और मनी प्लांट को यदि आप कटिंग से लगाना चाहते हैं बहुत आसानी से लगा सकते हैं। कई बार हम कटिंग लगा तो लेते हैं लेकिन ग्रो नहीं करता है। जैसे देखिए ये मेरे मनी प्लांट में बहुत अच्छी ग्रो हो गई है और इसे मुझे कट करके लगाना है, लेकिन सर्दियों में मैंने कटिंग नहीं किया क्योंकि सर्दियां सही टाइम नहीं होते हैं कटिंग को उगाने के लिए। लेकिन अभी फैब में बहुत आसानी से आप कटिंग को लगा सकते हैं। जो फर्टिलाइज़र मैं आपको बताने वाली हूँ उसे कटिंग्स बहुत आसानी से लग जाती है। देखिए मिट्टी ये बहुत ज़्यादा ड्राई होने के वजह से भी कई बार पत्तियाँ जलने लगती हैं। ये मॉस स्टिक मैंने लगा दिया है मनी प्लांट के लिए। 6 से 10 इंच के बीच का कंटेनर बिल्कुल आइडियल है क्योंकि मनी प्लांट में रूट बाउंड की समस्या बहुत कम होती है और मनी प्लांट छोटे में छोटे कंटेनर में अच्छे से परफॉर्म करता है। ये मैंने मॉस स्टिक अच्छे से इसमें लगा दिया है। मॉस स्टिक थोड़ा नीचे दबा करके लगाइए।
देखिए, ये जनवरी के शुरू में मैंने एक कटिंग लगा दिया था और ये कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो हो गई है। ये मनी प्लांट की पोथोज वेराइटी है। छोटे कंटेनर में कटिंग लगाया था और अब मैं इसे बड़े कंटेनर में रिपॉट करने वाली हूँ। जब कभी आप मनी प्लांट की कटिंग लगा रहे हैं, ये बात ध्यान रखें कि यदि छोटे कंटेनर में आपने लगाया है तो जड़ों का अच्छे से एक्सपेंशन हो जाने दीजिए, विस्तार हो जाने दीजिए और उसके बाद लगाइए। बिल्कुल थोड़ी सी जड़ें बनी और उसे लगा दें, ऐसा ना करें। दूसरी चीज़, जब कभी आप मनी प्लांट लगा रहे हैं कटिंग से तो तीन चार नॉड एरिया को आप ज़रूर मिट्टी में दबा करके रखें, क्योंकि उसी नॉड के पास से इसमें नए नए शूट्स निकलते हैं, तो नॉड एरिया को मिट्टी में दबा कर रखना ज़रूरी है। मनी प्लांट की छोटी छोटी कटिंग भी बहुत अच्छे से ग्रो हो जाएगी। और देखिए, इसमें जो ये नए नए पत्ते निकल रहे हैं, ये थोड़े मुड़े हुए इसलिए क्योंकि अब इन्हें एक उचित पोषक तत्व चाहिए जो सर्दियों में हमने नहीं दिया था। अभी फैब के शुरू में ही आप अपने मनी प्लांट को अच्छे से फर्टिलाइज कर दीजिए। फर्टिलाइजेशन के लिए आपको क्या करना है ये मैं बताती हूँ। देखिए, ये है चावल। चावल की मात्रा कितनी भी हो सकती है। मुझे लगता है चावल तो करीब करीब हर घर में खाया जाता है और चावल को हम धो करके ही बनाते हैं। लेकिन एक बात बताइए, चावल धोने के बाद उसके पानी को आप क्या करते हैं? क्या आपको पता है कि राइस वॉश्ड के बाद जो वो वाटर निकलता है वो इतना ज़्यादा बेनिफिशियल है आपके प्लांट्स के लिए कि आप सोच नहीं सकते। पहले मैं आपको ये बता देती हूँ कि इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं और इसके क्या-क्या फ़ायदे हैं। इसमें 25% कैल्शियम है, 45% फॉस्फोरस है, 45% आयरन है और एक 11% जिंक है, 41% पोटेशियम होता है। जो इसमें कई तरह के विटामिन्स भी हैं। यह सभी तत्व पेड़ पौधों को हरा भरा रखने के साथ साथ उनमें कीड़े नहीं लगने देते हैं। तो आप चावल के पानी को किसी भी पेड़ पौधे में डाल सकते हैं, यानी कि इंडोर और आउटडोर दोनों में डाल सकते हैं। यहाँ तो स्पेशली मैं आपको ऐसे भिगो करके दिखा रही हूँ, लेकिन जब किचन में हम चावल धोते हैं उस पानी को उसी वक्त आप इकट्ठा कर लीजिए और फ्रेश वाटर को ही आप एज अ फर्टिलाइज़र अपने सभी पौधे इंडोर, आउटडोर और स्पेशली मनी प्लांट पर यूज़ कीजिए। ये पत्तियाँ जो इस तरीके से जल जा रही हैं वो समस्या ख़त्म हो जाएगी। और मैं एक चीज़ और आपको बताना चाहती हूँ, यदि आप इसे कीटनाशक की तरह यूज़ करना चाहते हैं तो इसमें आप तीन चार दिन ऐसे ही इसको छोड़ दीजिए। इसमें एक अजीब सी गंध आ जाएगी तीन दिनों के बाद। उसे आप डबल पानी में मिला करके एज अ कीटनाशक वी, वीक में दो दिन यूज़ करें। और ये जो फर्टिलाइज़र है इसमें मात्रा कोई नहीं है, जितनी क्वांटिटी है आप चाहे तो रोज़ यूज़ कर सकते हैं। डिपेंड करता है कि आपके मनी प्लांट को पानी की ज़रूरत है तो इसी से आप वाटरिंग कर दीजिए। इसे आप स्प्रे बॉटल में भर के स्प्रे कर सकते हैं। यदि आप नई कटिंग लगा रहे हैं और कटिंग अच्छे से ग्रो नहीं हो रही है, ऐसी शिकायत हमेशा रहती है, तो आप इससे स्प्रे करें, हंड्रेड परसेंट वर्क करेगा। ये किसी एप्सम सॉल्ट से कम नहीं है। और मनी प्लांट को हमेशा ऐसे ही फर्टिलाइज़र घरेलू देने चाहिए। देखिए मेरे स्नेक प्लांट्स वगैरह कितने अच्छे से ग्रो कर रहे हैं। मैं कभी इसमें केमिकल फर्टिलाइज़र नहीं देती हूँ, हमेशा ये चावल के पानी का ही सहारा लेती हूँ। और पत्तियाँ देखिए कितनी लश ग्रीन निकल करके आती हैं। ये कीटनाशक और खाद दोनों ही तरीके से काम करता है। ये आप अपने सभी इंडोर प्लांट को दे दीजिए, इंक्लूडिंग तुलसी जी। तुलसी जी को भी आप दे सकते हैं, सभी पेड़ पौधे को दे सकते हैं। इसमें जो कैल्शियम की मात्रा है वो मनी प्लांट के पत्तों को बड़ा और चमकदार बनाएगा। जो फास्फोरस है वो मनी प्लांट के स्टेम को मोटा करेगा। और आप एक चीज़ ध्यान रखें कि अभी यदि आपके पास मनी प्लांट का पौधा ओपन में रखा हुआ था तो उसे आप थोड़ा शेड में रख दें और इस तरीके से फर्टिलाइज़ करते रहें। आप देखेंगे कि आपका मनी प्लांट कुछ ही दिनों में घना हो गया है और दुगनी ग्रोथ कर रहा है। आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ आप चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और मेरे वीडियोस को बहुत बहुत अप्रिशिएट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मनी प्लांट से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी या किसी भी पेड़ पौधे से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आपको चाहिए आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। अब इसमें इंपॉर्टेंट बात जो मनी प्लांट में मैंने आपको बताया, मैं आपको बता देती हूँ कि यदि ज़मीन में लगा रखा है तब भी ये पानी आप यूज़ कर सकते हैं और यदि गमले में लगा रखा है तब भी आप यूज़ कर सकते हैं। धन्यवाद।